ठ्री लेड अन साइड वे हैं ओर थ्री रैच तो इस तश्वीर आप लोग देख सकते हों और मुरादाबाद बरेली और उत्राखंड के अंदर देख सकते हैं डेली मेरट रर टीएस कोरीडोर जो बनाय जा रहा है एन एच फिप्टी एट पर तस्वीर आप लोग देख सकते हैं और यहां ही पर यह लिंक किया जा रहा है गौतम बुद्धनगर में जो बनाय जा रहा है फिलाय उबर इंडियान रेलवे के उपर देख सकते हैं वह चमक रहा है वहाँ है और यहां से यह कनेक्ट कर रहा ह고 देखो यह और यहां से लिंक कर रहा है अब वीडियोस आप लोगों नहीं देखें तो देख लेना ना मैं फतन यह बन्क क्रूब तो देख लेना तो चलते अब लोग दिखाते हैं आप लोग ओ not इतना gap है इस पिलर के बाद यह देखो और यहां पर आ जाता है यह तो उधर तो सेट्रिंग के काम चल रहा है अभी लेकिन इधर भी लाश्ट में सेट्रिंग लगा दी गई है तो यहां पर अभी इन्हें बक्त लगेगा इस साल के एंड तक इसमें काम कंप्लीट कर लिया ज के लिए और नात शक क्या देख सकते हैं उधर अभी लगा दी गया है पीछे आ हैं के लंड की यहां के लागें और यह देखिया साल भी लगाने ला आया है तो अभी इन पर गांटर लांचिंग नहीं हो बगार है गांटर लाॉंच्ञ और Südhri ही οपा है अभी दों पिलर क दो पिलरों पर अभी हुई है गाटर लॉंचिंग अभी यह गाटर लॉंचिंग का ही लगा रहे हैं सेट्रिंग बिठा रहे हैं देख सकते हैं आप लोग तच्वीर हैं और यह आता है दोहाई के अंदर यह दोहाई नह 58 पर यह कनेक्ट करा जाएगा और इसके बगल में है इंदर प्रेंस्त गैस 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 पंप भी है यहां पर तो दिखाते हैं आपको गुमा कर गैस पंप भी है दिखाई देगा अब यह अब ही हम हैं यहां पर बाप मदबन बापु दाम के अंदर देख सकते हैं तो यहां सक चले आया हम उस फिलावबर को बनाते हुए यह यह है ड्रेनर सिस्टम इसमें पानी भी भरा हुआ बरसात का तो यह कुछ हाईवे निकल के जा रहा है देख सकते हैं आप लोग और यह फिक्स लैन का हाईवे है यह देखो इस पर रोडी बजरी पलना कंक्रीट मतलब स्टार्ट हो चुका है यह जा रहा है कुछ इस तरीके से क्योंकि यह सीधा आपको बता दू एंडियार एफ होते हुए पुलिस लाइन एंडियार एफ होते हुए यह यहां से कनक्ट किया गया है और यह निकलता हुआ आपका निकलेगा जाके इस तरन पैरिफेरल के उपर और बहीं से स्टार्ट हो जाता है डैली मेरत एक्सप्रेस वे भी कनक्ट किया जाएगा और इस तरन पैरिफेरल भी कनक्ट किर दिया जाएगा जो कि यह ओदोगिक छेत्र माता है पूरा एरिया यह ओदोगिक छेत्र के अंदर आता है तो इसलिए यह हाईवे बनाया जा रहा है ताकि माल का आना जाना आसानी से हो सके सिटी के अंदर तो इसलिए यह बनाया जा रहा है और इधर से हम निकलते हुए चलेंगे देखो वहां पर जो बिल्डिंग बनी होई है वो यह वाली यह अब ही यहां पर यह जो किसानों की जमीन है वो एकवार नहीं होई है और जीज दिन यह लैंड अपार हो जाएगा उज दिन यह कंप्लीट कर लिया जाएगा यह तो इदर जा रहा है connect कर रहा है ठीक है और दूसरा यह सीधा ही है आपको बता दू हां यह सीधा ही निकल रहा है यह देखो यह सीधा निकल रहा है उदर की साइड में वो भी आपको दिखाते हैं यह है drainage system कि इते NCR का गोल चक्करी चक्कर है बस यह देखो इस पर औरी बदरी अब पढ़नी स्टार्ट हो गई है इस पर काम चल रहा है तो कुछ इस टाइप का बनाया जाएगा यहां पर देखे यह दे दी जाएगी connectivity और इसके बगल सही है यह मदुमन बापुदाम की जो बिल्डिंग है यह तो नाले से किरौस हो जाएगा सीधा-सीधा यह गोंद पुरम में जाके निकलेगा बदुमन बापुदाम में और यह ऐसा निकलता हुआ सीधा उधर पहुचेगा तो आपको इसको कवर करेंगे अगली वीडियो के अंदर में कि यह कहां से निकलता हुआ जा रहा है वो भी आपको दिखाएंगे अगली वीडियो में गाईज तो यह तान जारा यह अभी हम खड़े हुए हैं मदुमन वापुदाम गोविंद परम गाजयाबाद उत्तर परदेश इंडिया और आपको बता दूँ वहां पर यह थाना है आगे थाना है मदुमन बापुदाम का दोस्तों देख सकते हैं तश्वीर हैं और यह बनाई जारी है रोड और यह है सिक्सिलेंड का एक्स्प्रेस पर ब रिसेंटीलिमेर्ट इन और उसका वीडियो आप लोगा नहीं देखा है तो देख लेना गाल है मैं अलिवाघ भेटन से लिंक देऊ दा करा आपको बतादू यह म्सक्वान बापु दाम होते हुए आपको बता दू कहीं मुदा अन्दर आता हैं यह जितना अरिया आप ञाकरी होगी डहली मेरट राल टीएस का जो एस गुप बनाया जारहा है धेख सकते हैं वो तस्वीर है रापट रेल का वह यहां से आप लोगों ट्रेक भी दिखाई दे जाएगा ये देख सकते हैं तश्वीरे और भही के वहां से कनक्ट करेगा तो ये बनाया जा रहा है दे अब बगल सight है railway faatak वहाँ पर तो वह तो CLOSE कर दिया जाएगा और यह main road हो जाएगी हैzić को तो आने जाने बालोו के लिए वहाँ सब्थुक्त हो जाएगा ईजिसे दोहाई के अंदर भीज़न आते हैं यहाँ पर यह ठोटिंग की होई है जिसको भी यहाँ किसी को लेना है अगर अपना property बनाना चाहता है तो यहाँ पर आ सकते हैं आप लोग क्यूंकि जो यहाँ पर इसके rate हैं जमीन के वो हैं 30 और 50 के बीच में तो आप लोग यहाँ contact करका आ सकते हैं और उसके बगल से यह लिकल रहा है highway जो कि यह connect हो जाएगा पुरम बापुदाम होते हुए यह आपका निकलेगा मैं डाइली मेरा टैक्स बेस बस है जुड़ जाएगा गाई तच्वीर आप लोग देख सकते हैं और हम चलते हैं आप देखे यह यह रहिसपूर बिलेज है यह सामने बाला जो बिटनिक चमक रही है और यह मेरे पीछे वाला है रहिसपूर तदरपूर रहिसपूर और यह आपका दुहाई इन्हीं ही लोगों की यह जमीन है देख सकते हैं आप लोग